आज हम आप सभी के लिए मैथमेटिक्स का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाएं और उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कैसे आसान ट्रिक से सॉल्व करेंगे इसके विषय में बात करेंगे। क्वेश्चन कहता है 3 द्वारा गुणित 3 क्रमागत संख्याओं का योगफल 90 है, इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? 3 द्वारा गुणित, गुणित मतलब मल्टीप्लाई, 3 क्रमागत मतलब लगातार। अगर हम 3 संख्या मानते हैं, 3 क्रमागत संख्या मानते हैं तो x then x plus 3 then x plus 6। अब यहाँ पर 3 द्वारा गुणित, इसीलिए 3 6 9 12 जाएगा। अब यहाँ पर लिखा रहता है 4 द्वारा गुणित तो 4 8 12 जाता, 5 द्वारा गुणित 5 10 15 जाता। क्लियर। यहाँ पर 3 क्रमागत लिखा हुआ है तो 3 क्रमागत के लिए पहली क्रमागत, दूसरी क्रमागत, तीसरी, 4 था होता तो यहाँ पर x plus 9 भी हम लोग ले लेते, लेकिन 3 क्रमागत होने के कारण हम 3 लिए। अब कहा जा रहा है इन संख्याओं का योग कितना है 90। हम क्या करेंगे, इन सभी को प्लस कर देंगे। अब प्लस करके टोटल कितना है 90, हम यहाँ पर 90 लिख देंगे। अब इन सभी को अगर हम इंक्लूड करते तो सभी को इंक्लूड करने पर यहाँ पर कितने आ जाएंगे, 1x 2x 3x, 3x plus 6, 3x plus 6 हो जाएंगे और 3x plus 9, 6 plus 3 बराबर 9 हो जाएंगे, यानी कि 3x बराबर 9 90 माइनस 9, 9 उधर आपका चला जाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, 81 बटा कितने हो जाएंगे, 3 हो जाएंगे, 81 बटा 3। अतः इसको हम काटेंगे तो आ जाएंगे कितना, 27। यहाँ पर आ चुके हमारा 27 है, यानी कि ये 27 जो है पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या पर जब हम मान को प्लेस करते हैं तो हमारा कितने संख्या आते हैं, यानी कि जब हम x के मान प्लेस करेंगे तो हमारा 27 आएंगे। फिर जब हम दूसरा मान को प्लेस करेंगे यानी 27 में 3 जोड़ेंगे तो कितने आ जाएंगे, 30 आ जाएंगे। अब 27 में जब 6 जोड़ेंगे तो आ जाएंगे हमारा 33 आ जाएंगे। अब इन तीनों में बड़ी संख्या कौन सी है, बड़ी संख्या हमारा 33 है। अतः हम कह सकते हैं इसकी सही आंसर क्या है, 33। अतः इसके में सही आंसर क्या है, 33 है। इसको डायरेक्ट बनाने के लिए आप अपने से कंसीडर कीजिए कि कौन सी संख्या है, उसके हिसाब से भी आप बना सकते हैं। अपने से अगर हम 27 लेते हैं और अगर हम 30 लेते हैं और 33 लेते हैं, इन तीनों को जब हम इंक्लूड करते हैं तो हमारा कितना आता है, 90 आता है। इससे हम कह सकते हैं कि डायरेक्टली हमारा आंसर जो है 33 एक बड़ी संख्या है, ये कह सकते हैं। तो अपने से आप यहाँ हिसाब से लगा कर डायरेक्टली आंसर से बना सकते हैं, अगर यह प्रोसेस अगर आपको नहीं सीखना है तो। चलिए क्वेश्चन आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं next क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हैं, यदि n कोई प्राकृतिक संख्या हो तो रूट n की क्या होगी। रूट n की मान निकालने के लिए पूछे जा रहे हैं, तो रूट n की मान निकालने के लिए क्या करने होंगे, अगर हम रूट n के मान यानी कि n के स्थान पर अगर हम n के स्थान पर अगर हम पहले n रखते हैं तो इसका वैल्यू कितने हो जाएंगे, 1 हो जाएंगे। अगर n के जगह पर 2 रखते हैं तो ये जो है √2 ही रहेंगे। और अगर यहाँ पर 3 रखते हैं तो क्या हो जाएंगे, n के जगह पर यानी रूट n के जगह पर हम ये सब सारा मान को प्लेस कर रहे हैं तो √3 हो जाएंगे। अगर रूट के जगह पर 4 रखते हैं n के जगह पर, इसका वैल्यू 2 आ जाएंगे। यानी कि यह एक विषम संख्या है, यह एक सम संख्या है, यह एक विषम संख्या है, यह एक सम संख्या है। यानी कि यहाँ पर कह सकते हैं कि यह जो है एक क्या है, नेचुरल नंबर है, यह एक क्या है, नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृतिक संख्या। और यह एक क्या है, इरेशनल नंबर है। ये क्या है, एक इरेशनल नंबर है। और यह एक क्या है, नेचुरल नंबर है। यहाँ पर देख पा रहे हैं यह भी एक इरेशनल नंबर है और यह एक क्या है, नेचुरल नंबर है। यानी कि यहाँ पर कह सकते हैं कभी नेचुरल तो कभी इरेशनल, कभी नेचुरल तो कभी इरेशनल। यानी कि इस प्रकार से हमारा ऑप्शंस में कह सकते हैं कि कभी प्राकृतिक तो कभी अपरिमेय संख्या आती है। यानी कि ऑप्शंस नंबर 4 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शंस 4। I hope आप सभी समझ चुके होंगे इसका सही आंसर क्या होगा। आइए next क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन और आपको दिखाते हैं कि अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर क्या आप सभी के लिए रखे गए हैं। ज़बरदस्त क्वेश्चन यहाँ पर हम आप सभी के लिए लाते रहते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और यहाँ पर जो दिखाते हैं कि next क्वेश्चन कौन सी क्वेश्चन यहाँ पर आप सभी के लिए रखे गए। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। next क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टेड है। इसमें पूछा जा रहा है 1 + 2 + 3 + dot dot plus 100 बराबर 100 इंटू 101 बट्टा 2 बराबर 50 50 50 50 आपको दे दिया गया। तो आपसे पूछा जा रहा है 51 52 53 54 डॉट 100 का मान कितने होंगे। तो आइए इन क्वेश्चन को हम बनाते हैं। तो सबसे पहले इसको क्या करने होंगे, कैसे हम बनाएंगे इसके विषय में यहाँ पर समझते हैं। बहुत ही आसान है दोस्तों, बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 1 से 50 तक अगर हम निकालते हैं तो 1 से 50 तक हमको सबसे पहले 1 से 50 तक यहाँ पर निकालने होंगे। तो देखिए हम यहाँ पर 1 से 50 तक निकालते हैं, 1 + 2 + डॉट डॉट प्लस 50 तक अगर हम यहाँ पर वैल्यू निकालते हैं तो इसका जो फॉर्मूला होता है इसको हम क्या करते हैं, ये जो अंतिम है अंतिम वाला यहाँ पर लिखते और इसमें क्या करते हैं, अंतिम वाला लिखते हैं और इसका आधा करने के बाद इसमें एक जो है इंक्लूड कर देते हैं, यानी 50 में क्या हो जाता है, एक 51 हो जाता है। जब इसको हम काटते हैं तो ये कितना आता है 25। जब इसको हम काटते हैं तब ये कितना आता है हमारा 25। अब यह 25 आया, अब 25 और 51 को इंक्लूड करते हैं यानी कि गुना करते हैं। जब गुना करने के बाद कितने आते हैं 1275, 12 कितने आ जाएंगे 1275 हमारा आ जाएंगे दोस्तों 1275, 1275। इसके बाद क्या करते हैं, इसके बाद डायरेक्टली हम इस वैल्यू को निकालते हैं। तो इस वैल्यू को निकालने के लिए हमें क्या करने होंगे, इस वैल्यू को, यह वैल्यू और यह वैल्यू दोनों को आपस में लेस कर देंगे, यानी कि 50 50 माइनस 1275, 1275 दोनों को लेस करते, दोनों को लेस करेंगे तो आएंगे 377 then 5, यही आपका सही आंसर हो जाएंगे। यानी 3775 जो है बिल्कुल भी सही जवाब है, ऑप्शन नंबर 4। ऐसा हम इसलिए कि क्योंकि 1 से 50 तक हमको वैल्यू निकल चुका था और 1 से लेकर 100 तक था, तो बीच का वैल्यू देने के लिए, बीच का वैल्यू निकालने के लिए दोनों का आपस में क्या करने होंगे, घटाने होंगे। घटा के हमने दोनों का वैल्यू को निकाल ली। आइए हम अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, next क्वेश्चन दिखाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मौजूद है, बहुत ही यह भी क्वेश्चन VVI है, बहुत ज़्यादा यह सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं और एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा रिपीटेड होते हैं। यहाँ पर 1 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर 2870 है। तो यहाँ पर 2 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर, 40 का स्क्वायर का मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या करते हैं हम, सबसे पहले इसे कॉमन निकालते हैं। यहाँ पर 2 कितने बार है, 2 बार, 2 4 कितने बार है, 2 बार, तो इसमें से 2 का पावर स्क्वायर हम सबसे पहले यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, बाहर ले लेते हैं। बाहर करने के बाद यहाँ पर कितने बच जाएंगे, 1 बचेंगे, और यहाँ पर कितने बच जाएंगे, 2 बच जाएंगे, और यहाँ पर 3 बच जाएंगे, और plus dot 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 यहाँ पर कितने बन जाएंगे, यहाँ पर बच जाएंगे 20, यानी 20 का स्क्वायर। तो यहाँ भी 1 का स्क्वायर हो जाएगा। अब इस प्रकार से हम कह सकते हैं इसको रूट चढ़ेंगे तो यह 40 हो जाएगा, और यहाँ से 1 से लेकर 20 तक का वैल्यू हमारा यहाँ पर दिया हुआ, जैसे कि आप सभी देख पा रहे हैं। इसमें से 2870 को हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे। जब 2870 को यहाँ पर गुना करेंगे तो गुना करने के बाद जो वैल्यू आएगा वो 11480, यही आपका सही आंसर है। यानी कि हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर 3 जो है बिल्कुल भी सही जवाब है। आइए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं जो कि आप सभी के एग्जामिनेशन में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पूछे जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा एग्जामिनेशन में पूछते हैं। तो चलिए सिंपल सा तरीका, सिंपल क्वेश्चन के साथ बनाते हैं। सबसे पहले इसको हम लोग तोड़ लेते हैं। तोड़ते हैं तो 2 और 1, 2 में 1 चला जाएगा तो कितना बचेगा, 1, यानी कि इसका जो वैल्यू है हम यहाँ पर लिख सकते हैं 1/2, गुना है यहाँ पर कुछ नहीं, गुना है तो मल्टीप्लाई का साइन देंगे। इसको भी हम क्या करेंगे, 2 में 1 लेस कर देंगे, 3 में 1 लेस कर देंगे। सिंपल तरीका है दोस्तों, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा इसमें से इसमें लेस कीजिए, इसमें से इसमें लेस कीजिए, बस लेस करते चलना।
चलना, इसमें से इसमें लेस कीजिए, इसमें से इसमें लेस कीजिए, इसमें से इसमें लेस कीजिए, बस लेस करते चलना और कुछ भी नहीं करना, दोनों को आपस में लेस करते चलना। तो इसमें से इसमें लेस करेंगे तो कितना आएगा 2, 2 बटा कितने हो जाएंगे 3। जो नीचे का वैल्यू को मत बदलिए, जैसे नीचे में 4 तो 4 लिख देंगे, लेकिन इन दोनों को आपस में क्या करेंगे घटा देंगे तो क्या आ जाएंगे 3। फिर यहाँ पर 5 लिख देंगे नीचे में, आपस में इसको घटा देंगे तो कितने आ जाएंगे 4। अब यहाँ पर क्या होंगे दोस्तों, जैसे है उसी प्रकार से यहाँ पर आगे जो है चलते चलाते चलिए, बस आपको कुछ भी नहीं करना, आपका क्वेश्चन बहुत ही इजी से तरीके से आपका बन जाएगा। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर देखिए देखते गए देखते गए आगे जो यहाँ पर बढ़ते गए। उसके बाद यहाँ पर जो है दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं गुना का साइन देंगे डॉट डॉट डॉट। अब यहाँ पर 40 में 40 में 1 घटा देंगे तो कितने आ जाएंगे 39 बटा कितने हो जाएंगे 40। इस प्रकार से आप देख सकते हैं 2 2 कैंसिल हो चुका, 3 3 कैंसिल हो चुका, 4 4 कैंसिल हो चुका, 5 5 कैंसिल हो, इसमें सारे में जो भी संख्या रहेगी सारे का सारे संख्या कट जाएगी, यानी बचेगी हमारा 40 और इधर से हमारा जो संख्या है, इधर से हमारा जो संख्या है यहाँ बचेगी 1, यानी कि 1 बटे कितने हो जाएंगे 40। यही इसका आपका सही आंसर है। अतः हम कह सकते हैं इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगे नीचे कमेंट लिखकर जरूर बताइएगा। हम मिलते हैं next वीडियो में। आपको वीडियो कैसे लगे नीचे कमेंट लिखकर जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।